हेलो दोस्तों दोस्तों मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और आज की इस वीडियो में हम political science में international relations के चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए पढ़ेंगे components of national power, determinants of national power, elements of national power. इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था national power होती क्या है, तो बच्चों वो वीडियो जरूर देखें, उसके बाद ये वीडियो देखें। हमारे यूट्यूब में political science की प्लेलिस्ट में आपको ये जो वीडियो बता रहा हूँ national power वहाँ पे मिल जाएगी, वहाँ हमने उसको डाल दिया है। तो बच्चों आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स अगर मैं कंपोनेंट ऑफ national power की बात करूं तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन के साथ टॉपिक को शुरू करूंगा। अगर मैं इस टॉपिक को इंट्रोड्यूस करूं तो आप क्या लिख सकते हैं कि national power, जिसका सिंपल सा मतलब होता है capacity of a nation to influence the behaviour of other nation और capability of a nation to impose the will of own will own will over the other nation. ये तो सिंपल सी बात national power को लेके हो गई, वो आप यहाँ पे लिखोगे। तो जो national power है बच्चों, it depends upon various factors, it depends upon various factors. Which factors are known as the element of national power और components of national power. एक कंट्री की जो national power है वो बहुत सारे पॉइंट्स पर डिपेंड करती है। एक कंट्री पावरफुल है कि नहीं है, ये बहुत सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है और उन्हीं चीज़ों को, उन्हीं फैक्टर्स को हम डिटर्मिनेंट्स बोल देते हैं। अगर मैं फैक्टर्स की बात करूं तो डिफरेंट स्कॉलर्स ने डिफरेंट टाइप्स के फैक्टर बताए हैं। अगर मैं मोर्गेंथन की बात करूं, मोर्गेंथन बोलते हैं फैक्टर परमानेंट हो सकते हैं या टेम्पररी हो सकते हैं। National power के जो एलिमेंट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, they can be इधर परमानेंट और they can be temporary. वहीं पे बात करी जाए ऑर्गेनिस्की की, तो ये बोलता है कि फैक्टर सोशल हो सकते हैं या नेचुरल हो सकते हैं। वहीं बात की जाती है पामर एंड पर्किन की, ये बोलते हैं फैक्टर या तो टेंजिबल हो सकते हैं या इनटेंजिबल हो सकते हैं। बच्चों सिंपल सी बात की जाए तो टेम्पररी का मतलब जो टेम्पररी फैक्टर हैं, कुछ एक फैक्टर हैं टेम्पररी, और परमानेंट मतलब जो परमानेंट फैक्टर हैं, जो एक कंट्री को पावरफुल बनाने के लिए परमानेंट रोल प्ले करते हैं। सोशल मतलब जो सोशल फैक्टर हैं, नेचुरल मतलब जो सोशल नहीं है, जो खुद अपने आप क्रिएट किए हुए नहीं है, वो नेचुरल हैं, बाई नेचर हैं। टेंजिबल मतलब जिनको हम टच कर सकते हैं ऐसे फैक्टर, और इनटेंजिबल मतलब ऐसे फैक्टर जिसको हम टच नहीं कर सकते। तो ये सारे डिफरेंट फैक्टर जो हैं वो रोल प्ले करते हैं एक कंट्री को पावरफुल बनाने के लिए। These all factors are determinants और एलिमेंट्स और कंपोनेंट्स ऑफ national power. अब बच्चों ये इंट्रोडक्शन में आप सारी बातें लिखोगे। अब मैं आपको बताता हूँ एलिमेंट्स कौन कौन से हैं या फैक्टर्स या कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं एक national power बनाने के लिए देश को। तो मैं आपको एक, एक, एक चार्ट बना कर दूंगा यहाँ पे, वो चार्ट की आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है, वो चार्ट बड़ा महत्वपूर्ण है, उस चार्ट को अच्छे से पढ़ लेना है, बस आपका पूरा क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा। बच्चों आगे पढ़ने से पहले बता दूं कि अगर आपको किसी भी लॉ सब्जेक्ट के या political science या सोशोलॉजी, आर्ट्स में केवल political science और सोशोलॉजी अभी तक आपको किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए, आप इन WhatsApp number nine eight one six four nine double two seven six, nine eight one double six three four two seven six पर मैसेज करके हमारे से नोट्स ले सकते हैं। अगर, अगर कोई दोस्त है आपका L L B, B L L B कर रहा है, उसे लॉ सब्जेक्ट्स में दिक्कत है, हमसे उसने कोचिंग लेनी है, पढ़ना है अफोर्डेबल कॉस्ट पर, तो वो हमें मैसेज कर सकता है। कुछ एक कम से प्राइस पर वो बच्चा हमारे पास पढ़ भी सकता है और अफोर्डेबल कॉस्ट है तो उसके लिए भी मैसेज आप हमें यहाँ व्हाट्सएप पे कर सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिए, आप हमें टेलीग्राम में फॉलो कर लीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ की। तो अब डिस्कस करते हैं एलिमेंट्स को। तो स्टूडेंट्स अब मैं एलिमेंट्स की बात करूं या फैक्टर्स की बात करूं या कंपोनेंट्स की बात करूं या डिटर्मिनेंट्स की बात करूं national power की, क्वेश्चन जो मर्जी आ जाए आंसर ये लिखा जाएगा। तो बेसिकली चार प्रकार के डिटर्मिनेंट्स हैं, चार प्रकार के एलिमेंट्स हैं। सबसे पहले है natural, then social, then ideological, then technological. अगर मैं नेचुरल की बात करूं, इसमें आगे तीन प्रकार के हमारे पास डिटर्मिनेंट्स या एलिमेंट्स निकल के आते हैं। सबसे पहला जियोग्राफिकल। नेचुरल में पहला कौन सा आएगा? जियोग्राफिकल। और जियोग्राफिकल में कौन सी चीज़ों को कवर करेंगे हम? एक कंट्री का साइज, एक कंट्री में मौसम क्लाइमेट, एक कंट्री में टोपोग्राफी जिसमें उसकी नदियाँ, नाले, पहाड़, माउंटेन सारा कुछ आ जाएगा, एक कंट्री की लोकेशन वो कहाँ सिचुएट करती है, ये सारी चीज़ें जियोग्राफिकल फैक्टर में आएंगी। बच्चों चिंता नहीं करनी है, आगे जब अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे अभी आगे तो समझ आता जाएगा। नेचुरल सोर्सेज की बात करूं, इसमें रॉ मटेरियल आ जाएगा, इसमें फूड आ जाएगा। पॉपुलेशन की बात करूं, पॉपुलेशन का साइज, उसकी क्वालिटी, एज कंपोजिशन, कितने एज के लोग कंट्री में हैं, ये सारी जो फैक्टर हैं वो किस में आ जाएंगे, they all will come under the natural elements. और मैं सोशल एलिमेंट्स की बात करूं तो economy, development, political structure and national moral, ये सारा आ जाएगा सोशल में। आइडियोलॉजी में आइडियाज़ आ जाएंगे कंट्री में, वेरियस इंटेलिजेंस आ जाएगी, विजडम ऑफ लीडरशिप आ जाएगा। और साथ में टेक्नोलॉजी की बात की जाए, इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी और मिलिट्री टेक्नोलॉजी दोनों आ जाएंगी। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो एक कंट्री को national power बनाने में या एक कंट्री पावरफुल है या नहीं है इसको डिसाइड करने में बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। तो बच्चों आइए बिना टाइम वेस्ट किए एक एक फैक्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले नेचुरल फैक्टर्स लेते हैं और उसमें जियोग्राफिकल, नेचुरल रिसोर्सेज, पॉपुलेशन तीनों को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। ये जो डायग्राम है इसका अच्छे से स्नैपशॉट ले लीजिए। वीडियो अच्छी लग रही हो please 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 humble request है, वीडियो को अभी लाइक कर दें। आगे तभी बढ़ें जब तक वीडियो को लाइक ना करें, आगे ना बढ़ें, वीडियो को अभी पहले लाइक करो। लाइक कर दिया, सब्सक्राइब कर लिया, फिर आगे वीडियो कंटिन्यू करें। अब मैं इसको साफ कर कर इसको शुरू करूंगा, जब तक साफ करता हूं वीडियो को लाइक कर दें अभी के अभी।
तो स्टूडेंट सबसे पहले हम फर्स्ट एलिमेंट देखेंगे जो कि है नेचुरल एलिमेंट। नेचुरल एलिमेंट में हम सबसे पहले जियोग्राफिकल देखेंगे। नेचुरल एलिमेंट में जियोग्राफिकल भी आता है, पॉपुलेशन भी आता है, तो एक और आता है। तो हमने सबसे पहले जियोग्राफिकल देखना है। अगर मैं जियोग्राफिकल एलिमेंट की बात करूं तो एक देश की जो जियोग्राफी है वो कैसी है, ये उस देश को पावरफुल बनाने या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अर्थात the geography of a country is very very important factor for making a nation powerful और लेस पावरफुल और वीक नेशन। अगर नेपोलियन की बात करें, नेपोलियन क्या बोलते हैं? नेपोलियन बोलते हैं कि एक कंट्री की जो foreign policy है, जो विदेश नीति है एक कंट्री की, it is determined by its geography. एक कंट्री अपनी foreign policy कैसे बनाता है, foreign policy क्या होती है बच्चों, मैंने पिछली वीडियो में बताया था। foreign policy हर कंट्री के साथ कंट्री की अलग अलग हो सकती है। इंडिया की अमेरिका के साथ अलग है, रशिया के साथ अलग है, अफगानिस्तान के अलग है, पाकिस्तान के साथ अलग है। सभी देशों के साथ एक कंट्री की foreign policy अलग अलग हो सकती है। तो foreign policy कैसे एक कंट्री बनाता है, अपने देश की जियोग्राफी को देखते हुए। जियोग्राफी को कैसे देखते हुए, कुछ एक जियोग्राफिकल फैक्टर्स हैं जिनको देखकर एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ रिलेशनशिप बनाती है। एक कंट्री दूसरे से मदद मांगती है, दूसरे के आगे झुकती है या आगे सीना तान के खड़ी हो जाती है। मतलब एक कंट्री की जियोग्राफी एक कंट्री को पावरफुल या वीक बना देती है। This geographical element which comes under natural element is very very effective for determining the national power of a country. I hope आपको समझ आ रहा होगा। सबसे पहले कंट्री का साइज। बच्चों, एक कंट्री का साइज जो है वो उस कंट्री को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। The size of a country is very very important factor to decide the national power of a country. अगर कोई कंट्री है उसका बहुत बड़ा साइज है तो बहुत बड़ा साइज होना उस कंट्री को पावरफुल भी बना सकता है और कभी-कभी वीक भी बना देता है। पावरफुल कैसे? ज़्यादा ज़्यादा एरिया होगा, ज़्यादा बड़ा साइज होगा तो ऑब्वियस सी बात है लैंड ज़्यादा होगी, लैंड ज़्यादा होगी तो ऑब्वियस सी बात है उसमें नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा होंगे, नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कंट्री दूसरी कंट्री को एक्सपोर्ट करेगी और जब एक्सपोर्ट करेगी तो दूसरी कंट्रीज उसके आगे झुक के रहेंगी, उनको पता है कि उस कंट्री के पास सामान है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, हमें लेने हैं तो हमें प्यार से रहना पड़ेगा। मतलब जो जिस कंट्री के पास नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो क्या बन गई, वो पावरफुल बन गई। National power डिटरमाइन होगी साइज के जरिए। साइज बड़ा था, नेचुरल रिसोर्सेज ज़्यादा हुए, एक्सपोर्ट ज़्यादा हुआ, तो ऑब्वियस सी बात है एक कंट्री के साइज ने उसकी पावर को बढ़ा दिया। लेकिन वहीं पे एक कंट्री का साइज उसको वीक भी कर देता है। बहुत ज़्यादा बड़ा साइज होगा और अगर वो साइज किसी काम का ही नहीं है, आप ब्राज़ील में जाओ, साइज बहुत बड़ा है, जंगल ही जंगल है, आप कनाडा में चले जाओ आपको वेस्ट फ्रोजन बहुत ज़्यादा मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया में चले जाओ आपको रेत डिजर्ट बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो ऐसी लैंड किस काम की? साइज बड़ा है पर कोई फ़ायदा है? नेचुरल रिसोर्सेज क्या मिलेंगे ऐसे साइज में जहाँ पे जंगल है, जहाँ पे रेत ही रेत है, जहाँ पे रेगिस्तान है, जहाँ पर डिजर्ट है बहुत ज़्यादा, या फिर फ्रोजन वेस्ट जहाँ पे पड़ा हुआ है, ठंड बहुत ज़्यादा है जहाँ पे, क्या फ़ायदा ऐसी नेशंस का? तो साइज ज़्यादा होना ही इनफ नहीं है, कभी-कभी ज़्यादा बड़ा साइज कंट्री को वीक भी बना देता है अगर वो साइज काम का नहीं होगा तो। तो पहला जो साइज है एक कंट्री का वो एक कंट्री को वीक भी बना सकता है, पावरफुल भी बना सकता है। कैसे मैंने आपको अभी बता दिया। तो साइज एक देश की पावर को बहुत ज़्यादा जो है वो डिसाइड करता है। अगर मैं क्लाइमेट की बात करूँ, सेकंड जो एलिमेंट है वो क्लाइमेट। क्लाइमेट मतलब मौसम। तो एक देश का मौसम एक कंट्री को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। It's a strong element of determination of the power. अगर एक कंट्री का मॉडरेट टेम्परेचर है, ना बहुत गर्मी ना बहुत सर्दी, वहाँ पे अच्छी फसल होगी, अच्छे लोग आराम से रहेंगे, लोग अच्छा काम करेंगे। पर मान लो एक कंट्री में बहुत गर्मी पड़ रही है, लोग काम नहीं कर पाए, जब काम नहीं कर पाएंगे तो इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी, उस कंट्री को औरों के ऊपर डिपेंड कर रहना पड़ेगा अनाज के लिए। अगर सूखा पड़ गया, अनाज नहीं होगा, दूसरों के ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा, कंट्री वीक हो जाएगी। पर अगर अच्छा पानी आया, बारिश अच्छी आई, तो बहुत ज़्यादा अनाज निकलेगा, कंट्री दूसरों को भी देगी, पैसा आएगा, इकोनॉमी स्ट्रांग हो जाएगी। मतलब क्या हुआ बोलने का कि एक कंट्री का जो क्लाइमेट है, वहाँ क्लाइमेट में कंट्री में ठंड है, गर्मी है, बारिश हुई नहीं हुई, सूखा पड़ा, बाढ़ आई, ये सारी चीज़ें उस कंट्री को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण एलिमेंट माने जाते हैं। तीसरा जो एलिमेंट है वो है टोपोग्राफी। बच्चों टोपोग्राफी में मेनली क्या आता है, एक कंट्री में कितने माउंटेन्स हैं, रिवर्स क्या हैं, जंगल्स क्या हैं, ये सारे टोपोग्राफी में आते हैं। तो बच्चों एक देश की टोपोग्राफी जो है कि देश में कितने माउंटेन्स हैं, कहाँ कहाँ माउंटेन्स हैं, कहाँ कहाँ रिवर्स हैं, कितनी रिवर्स हैं, कितने जंगल्स हैं, कौन से जंगल में लकड़ी पाई जाती है, ये सारी चीज़ें एक कंट्री को पावरफुल बनाने और वीक बनाने में भूमिका निभाती है। एक देश की जो national power है वो इसके ऊपर डिपेंड करेगी, टोपोग्राफी के ऊपर। अब मान लो एक कंट्री की लोकेशन ऐसी है, एक कंट्री की जियोग्राफिकल कंडीशन ऐसी है कि वहाँ पे बहुत सारे जंगल हैं, बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं, तो जो विदेशी लोग हैं वो वहाँ पर अटैक नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनको पता है बहुत बड़े पहाड़ है, कहाँ जाकर हम अटैक करेंगे, अटैक करेंगे दूसरे पहाड़ों से गोली टकरा जाएगी, या वो लोग पहाड़ों पर चढ़कर दूसरे उस कंट्री के ऊपर अटैक नहीं करने आ सकते, तो इसलिए वो उस कंट्री को बचा देगी, है ना। जैसे कंट्री में बहुत बड़ी रिवर्स हैं, बहुत पानी है, तो ऑब्वियस सी बात है रिवर का यूज़, पानी का यूज़ हाइड्रो इलेक्ट्रिक बनाने में काम आएगा, पानी बिजली बनाने में काम आएगा, वो कंट्री पावरफुल बनेगी, बिजली बनाएगी, दूसरी कंट्री में सप्लाई करेगी, पावरफुल होगी, दूसरी कंट्री उसके ऊपर डिपेंड करना शुरू कर देंगी। तो एक देश की टोपोग्राफी बड़ा महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है एक कंट्री को वीक बनाने में या स्ट्रोंग बनाने में। उसके बाद लोकेशन। लोकेशन का मतलब है कंट्री कहाँ सिचुएट कर रही है, कंट्री कहाँ रहती है, कंट्री की लोकेशन क्या है, तो एक कंट्री की लोकेशन उसको पावरफुल या वीक, पावर या पावरफुल या वीक बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इंपॉर्टेंट एलिमेंट है लोकेशन भी। अगर मान लो कंट्री ऐसी जगह पे लोकेट करती है जहाँ पे आसपास पहाड़ है, नेबर कंट्री आ नहीं सकती, अटैक नहीं कर सकती, तो ऑब्वियस बात है कंट्री ज़्यादा सिक्योर है, पावरफुल है। पर कंट्री ऐसे एरिया पर है जहाँ हर कभी कोई अटैक कर देता है, जिसको जो ऐसा एरिया है कि दूसरी कंट्री उस पर किसी और पर अटैक करेगी उस पर अटैक हो ही जाएगा। तो ऐसी लोकेशन होने पर कंट्री वेरी वीक है, उसको कोई सिक्योरिटी ही नहीं है किसी प्रकार की। अगर मान लो कंट्री ऐसी जगह लोकेट है जहाँ पे आसपास बहुत ज़्यादा पानी पाया जाता है, जहाँ पर हम पानी के माध्यम से अपनी सेना भेज सकते हैं, अपनी फोर्स भेज सकते हैं, जहाँ पे हम लोग रास्ते बिल्कुल प्लेन है, अगर बाढ़ हो जाए प्लेन रास्तों में हम अपनी गाड़ियाँ जल्दी भेज सकते हैं। अगर जहाँ पर पहाड़ हैं, अगर रास्ता बाढ़ हो जाए तो पहाड़ों से गोलियाँ लोग सेना अपनी बची जा सकती है। तो ऐसी कंट्री काफ़ी पावरफुल है। ऐसी कंट्री जो है वो उसकी National power ज़्यादा है, उसे पानी के ज़रिए वो व्यापार कर सकती है, पानी के ज़रिए वो अपनी सेना को भेज सकती है, रास्ते साफ होंगे बिना रुकावट के, तो ऑब्वियस सी बात है सेना जल्दी जाएगी। अगर रास्ते नहीं होंगे, बर्फ़ पड़ी होगी रास्तों में, बहुत ठंड होगी, तो सेना जा नहीं पाएगी। तो ये सारे जो फैक्टर हैं बच्चों, ये आते हैं हमारे जियोग्राफिकल फैक्टर में। अब हम पढ़ेंगे ये नेचुरल एलिमेंट में जियोग्राफिकल फैक्टर बच्चों हमने पढ़ लिए। अब नेचुरल फैक्टर्स के बाद हम लोग पढ़ेंगे नेचुरल रिसोर्सेज। बच्चों वीडियो अच्छी लग रही हो तो होगी तो प्लीज़ लाइक कर देना। इन डायग्राम्स को बनाने में, लिखने में, ये वीडियो तो अगर मान लो पचास मिनट की बनी, तीस मिनट की बनी, पर बनाने के लिए कम से कम चार घंटे लग जाते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो बच्चों हमारे एफर्ट्स के लिए हमें कंट्रीब्यूट भी करें। आपका कंट्रीब्यूशन है जो इस political science की प्लेलिस्ट को 60 से डायरेक्ट 160 तक पहुंचाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो हर टॉपिक पे हम आपके ऊपर लेकर आएंगे। तो हमें कंट्रीब्यूट भी करें eight two one nine eight two zero four six one number के ऊपर या nine eight one double six three four two seven six number के ऊपर। अब आगे देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स अब नेचुरल एलिमेंट्स में दूसरा मैं एलिमेंट की बात करूँ वो है natural resources. Natural resources means resources which are given by given by nature to us, जो हमें नेचर के जरिए मिलते हैं। इनमें सबसे पहले रॉ मटेरियल आता है, फिर फूड आता है, फिर मिनरल्स आते हैं। ये तीनों चीज़ें जो है बच्चों वो एक कंट्री की National power को डिटरमाइन करती हैं। एक कंट्री पावरफुल होगी या वीक होगी, इन तीनों के ऊपर डिपेंड करता है। अगर मैं रॉ मटेरियल की बात करूं तो एक कंट्री में कितने नेचुरल रिसोर्सेज हैं, कितना कच्चा माल है, वो उस कंट्री को वीक या पावरफुल बनाता है। अगर कोई कंट्री है and a country there is number of huge raw materials, बहुत सारे रॉ मटेरियल है, कच्चा माल बहुत सारा है, तो नेशनल कंट्रीज अपनी देश में क्या कर सकती है, इंडस्ट्रीज इस्टेब्लिश कर सकती है। उस इंडस्ट्री से उस कच्चे माल को पक्का माल बना सकती है।
कच्चा माल बहुत ही ज़्यादा है, दूसरी कंट्री को एक्सपोर्ट कर सकती है, एक्सपोर्ट करके भी पैसा कमा सकती है। तो अगर कंट्री के पास रॉ मटेरियल बहुत ज़्यादा है तो ऐसी कंट्री बहुत पावरफुल कंट्री बन जाएगी, क्योंकि जब रॉ मटेरियल ज़्यादा है तो बाकी जो वर्ल्ड की कंट्रीज़ हैं उस वो उस कंट्रीज़ के आगे झुकेंगी, रॉ मटेरियल लेने के लिए झुकेंगी, कच्चा माल से जो पक्का माल बना होगा उसको लेने के लिए झुकेंगी, उसकी रिस्पेक्ट करेंगी। तो एक कंट्री की का जो रॉ मटेरियल है वो उसको नेचुरल रिसोर्सेज में उसको काफ़ी पावरफुल या वीक बना देता है। अगर रॉ मटेरियल है वो काम का ही नहीं है, मटेरियल तो है, कच्चा माल तो पर घटिया क्वालिटी का कच्चा माल उगता है, लैंड है, बहुत बड़ी लैंड है, उपजाऊ शक्ति नहीं है लैंड की, तो ऐसी कंट्री वीक हो जाएगी। नेचुरल रिसोर्सेज तो हैं पर नाम के नहीं है, काम के नहीं है, नाम के ही हैं। अगर मैं फूड की बात करूं तो एक देश में कितना फूड है नेचुरली, कितने वहाँ पे पेड़ पौधे हैं जहाँ से फूड आ रहा है, जहाँ से खाना मिल रहा है, कितनी फसल हो रही है, कितनी बारिश होकर कितना अनाज उगा, कितना देश के लोगों को चाहिए, कितना एक्सपोर्ट करना है, ये सारी बातें भी हमारे देश में या एक कंट्री को पावरफुल या वीक बनाती हैं। अगर फूड ज़्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है सभी लोग अच्छा फूड खाएंगे, कुपोषण नहीं होगा, माल न्यूट्रिशन नहीं होगा, everyone would work, everyone would have a mind, everyone would work properly. पर अगर फूड ही नहीं होगा, खाना ही नहीं होगा तो क्या होगा? तो कंट्री कैसे डेवलप करेगी? लोग मरने लग पड़ेंगे, भूख मरी फैल जाएगी, कुपोषण शुरू हो जाएगा, माल न्यूट्रिशन शुरू हो जाएगा, लोग जो देश का भविष्य है बच्चे वो मरना शुरू हो जाएंगे। तो इसलिए एक कंट्री का जो फूड है, कितना फूड है उस कंट्री में, है नहीं है, क्या एक कंट्री फूड के लिए दूसरे देश पर निर्भर है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें national power कंट्री की बढ़ाती है घटाती हैं। अब मान लो कोई कंट्री है उसमें फूड ही नहीं है, अनाज नहीं उगता है, चावल नहीं उगते हैं, खाना नहीं उगता है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं ही नहीं, वो कंट्री दूसरी कंट्री के आगे के ऊपर निर्भर है, दूसरी कंट्री के ऊपर निर्भर है, तो ऐसी कंट्री को दूसरी कंट्री आगे झुक कर ही रहना पड़ेगा। दूसरी कंट्री जो मर्जी बोले हाँ करनी ही पड़ेगी, क्योंकि फूड चाहिए, खाना चाहिए, तो ऐसी कंट्री वीक हो जाएगी। पर कंट्री के पास अगर फूड अच्छा है, उसके मिलिट्री के पास अच्छा फूड है, आर्मी के लिए अच्छा फूड है, फ्लड आ जाए तो अच्छा फूड है, सूखा पड़ जाए तो काफ़ी फूड पड़ा हुआ है, अगले एक साल तक फूड खत्म नहीं होगा, तो ऐसी कंट्री थोड़ा ना किसी आगे झुकेगी, उसके पास पावर है, वो कंट्री औरों को झुकाएगी, झुकेगी नहीं। तो national power फूड के जरिए भी डिसाइड करी जाती है। मिनरल्स, मिनरल्स की बात करूं बच्चों, मिनरल्स बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं एक कंट्री को पावरफुल बनाने के लिए। मिनरल्स मतलब पेट्रोलियम, मिनरल्स मतलब बहुत सारी चीज़ें मिनरल्स में आ जाती हैं, petroleum, water, fertility of soil, सारी चीज़ें, कितने उसमें ख, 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 खजन है, कितने उसमें खाद्यान्न कैसे हैं, उसमें मिट्टी में क्या सोना कितना है, चांदी कितनी है, प्लेटिनम कितना है, कोल कितना है, ऑयल कितना है, ये सारा एक देश को पावरफुल बनाता है। जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ हैं जहाँ पे बहुत सारा पेट्रोलियम है, बहुत सारी सी, बहुत सारा जो है वो ऑयल है, पेट्रोल है, डीजल है, ऐसी कंट्रीज़ पूरे वर्ल्ड में पेट्रोल सर, स, जो है वो एक्सपोर्ट करके बहुत अमीर बन गई हैं। वहाँ पे बहुत आ, उनका जो इकोनॉमी है बहुत स्टेबल हो गई है, जीडीपी लगातार बढ़ती जा रही है, क्यों? मिनरल्स बहुत ज़्यादा हैं। तो बच्चों ये तीनों जो नेचुरल रिसोर्सेज का ही हिस्सा है, वो तीनों एक कंट्री को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। All are the elements to make the country powerful और वीक। अब इसके अलावा अब नेचुरल एलिमेंट में एक और है, वो क्या है हमारा पॉपुलेशन, उसको भी देख लेते हैं। अब बच्चों नेचुरल एलिमेंट में लास्ट आता है पॉपुलेशन। एक कंट्री की पॉपुलेशन क्या है, उसका साइज क्या है, उसमें कितने लोग पढ़े लिखे हैं, उसमें कितने लोग बूढ़े हैं, कितने लोग बुजुर्ग हैं, ये सारी चीज़ें पॉपुलेशन को लेकर जो है वो बड़ा ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती हैं एक कंट्री की पावर को बढ़ाने के लिए या घटाने के लिए। The national power of a nation depends upon the various factor which are natural factors like the size of population, quality of people living in the country and age of people living in the country. I hope आपको समझ आ रहा होगा। बच्चों वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक किए बिना मत जाना, अपने टीचर की बात को मान लेना, रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आपका लाइक he तो हमें मोटिवेट करता है, नहीं तो हम वीडियो क्यों बनाएंगे। अगर लाइक वहाँ पे दस हज़ार लाइक हो, बीस हज़ार लाइक हो, तो हमें मन करेगा हम और वीडियो बनाएं। वीडियो देखते हैं एक लाख लोग, लाइक आता है केवल केवल हज़ार। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो किया करें, कम से कम कमेंट किया करें कैसी वीडियो है कैसी वीडियो नहीं है। आप लोग करते ही नहीं है, आपको एक टीचर की आ, मतलब बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं है क्या? आप हमारी बात नहीं मान सकते? विनती है law with twins की तरफ से कि प्लीज़ बात माने, कमेंट करें, लाइक करें वीडियो। तो बच्चों एक कंट्री की जो पॉपुलेशन है कितनी है, पॉपुलेशन का साइज क्या है, ज़्यादा पॉपुलेशन है कम पॉपुलेशन है, वो कंट्री को वीक या पावरफुल बनाती है। मान लो एक कंट्री की बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, ज़्यादा पॉपुलेशन होगी तो ऑब्वियसली बात है ज़्यादा लोग होंगे तो ज़्यादा काम करेंगे, ज़्यादा काम करेंगे ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, ज़्यादा प्रोडक्शन होगा वो कंट्री दूसरी कंट्री में ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगी, पावरफुल बनेगी, National power बढ़ जाएगी। पर एक कंट्री में कम लोग हुए, कम पॉपुलेशन हुई, उनको और कंट्री से लोग बुलाने पड़ेंगे, आओ यहाँ पे प्रोडक्शन करो, वो कंट्री वीक हो जाएगी क्योंकि वो ज़्यादा प्रोडक्शन कर नहीं पाएगी, अपने लोगों के लिए नहीं कर पाएगी, दूसरों को क्या देगी वो दूसरी कंट्री को, और क्या पावरफुल बनेगी। जब तक एक कंट्री को दूसरी कंट्री से कुछ मिलता नहीं, वो क्यों उसकी रिस्पेक्ट करेगा, ऑब्वियस सी बात है, वो क्यों उसकी बात मानेगा। तो एक कंट्री की जो पॉपुलेशन है वो बड़ा महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, ज़्यादा लोग काम करेंगे, ज़्यादा प्रोडक्शन होगा। लैंड बहुत ज़्यादा है, लोग हैं नहीं, उस लैंड का क्या करना, लैंड ज़्यादा है, लोग भी ज़्यादा होने चाहिए उस लैंड पे काम करने के लिए, ताकि उस लैंड का यूज़ तो किया जा सके, तभी तो कंट्री पावरफुल बनेगी। क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन, कंट्री में लोग बहुत ज़्यादा हैं, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, क्वालिटी उनमें है ही नहीं, एजुकेटेड वो है ही नहीं, स्किल उनमें है ही नहीं, बस खा रहे हैं और इकोनॉमी में कोई अपना भागीदारी नहीं कर रहे, तो ऐसी कंट्री भी क्या रह जाएगी, पीछे हो जाएगी, National power वीक हो जाएगी कंट्री की। एज कंपोजिशन, एक कंट्री में कितने कौन से लोग ज़्यादा हैं, यंग ज़्यादा हैं, बूढ़े ज़्यादा हैं, लड़कियां ज़्यादा हैं, महिलाएं ज़्यादा हैं, मर्द ज़्यादा हैं, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कंट्री की इकोनॉमी को ऊपर या नीचे लाने के लिए। इसकी National power को बेसिकली इफेक्ट करती है। अगर एक कंट्री में बहुत ज़्यादा बूढ़े हैं और बहुत ज़्यादा बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, वो इकोनॉमी में क्या हिस्सा अपना योगदान देंगे, बूढ़े हैं वो काम ही नहीं कर पाएंगे, तो कंट्री डेवलप नहीं होगी, कंट्री बहुत वीक हो जाएगी। पर अगर एक कंट्री में बहुत यंग हैं, तीस पैंतीस एज के बहुत लड़के हैं, पच्चीस एज के बहुत लड़के हैं, वो आर्मी में जाएंगे, वो फौज में जाएंगे, इंडस्ट्रीज में जाएंगे, वो इंजीनियर बनेंगे, एडवोकेट्स बनेंगे, कंट्री डेवलप करेगी। तो एक कंट्री में कैसी एज के लोग हैं वो भी एक डिसाइडिंग फैक्टर है कंट्री को पावरफुल या वीक बनाने के लिए। हम यही तो पढ़ रहे हैं कि कौन से फैक्टर्स हैं जो कंट्री की national power को डिसाइड करते हैं, उसको अफेक्ट करते हैं। I hope बच्चों आपको समझ आ रहा होगा। तो हमने नेचुरल एलिमेंट पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे सोशल एलिमेंट। तो स्टूडेंट्स अब मैं national power के दूसरे जो एलिमेंट्स उनकी बात करूं तो वो है सोशल एलिमेंट। बच्चे सोशल एलिमेंट में इकोनॉमिक एलिमेंट आएंगे, सोशल एलिमेंट में आपके पॉलिटिकल एलिमेंट आएंगे, सोशल एलिमेंट में आपको आपके नेशनल मॉरल एलिमेंट आएंगे। मॉरल देखिए बच्चों, सबसे पहले इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो एक देश की जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो उसको उस देश को पावरफुल या वीक बनाती है। अगर एक देश में अच्छी इंडस्ट्रीज़ हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन है, दूसरी कंट्री के लोग वहाँ आकर जॉब कर रहे हैं, अपनी स्किल हम लोगों को, मतलब दूसरी कंट्री में जाके लोग जो, जो इंटेलिजेंट लोग हैं वो जाके अपनी स्किल का, का स्किल किसी को दे रहे हैं, या किसी कंट्री के पास बहुत स्किल है, उसके लोगों में बहुत ज़्यादा पावरफुल है, स्किल है, वो अपने देश में नए नए डेवलपमेंट कर रहे हैं, नए नए इन्वेंशंस कर रहे हैं और इकोनॉमिकली वो बड़े स्ट्रॉन्ग है, तो ऐसी कंट्री बहुत पावरफुल होगी। National power ऐसी कंट्री की ज़्यादा होगी। लेकिन अगर एक कंट्री में अच्छे वर्कर नहीं है, लोग स्किल वाले नहीं है, नॉलेज वाले नहीं है, लोगों को टेक्नोलॉजी का नॉलेज नहीं है, मशीनें बनाने का पता नहीं है, तो वो कंट्री कितना सामान दूसरों से इंपोर्ट करेगी, वो कंट्री वो वीक बन जाएगी बिल्कुल, उसकी national power ख़त्म हो जाएगी, वो दूसरों के ऊपर डिपेंड होना शुरू हो जाएगी। तो इसलिए एक कंट्री की जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो उस कंट्री को पावरफुल या वीक बना देती है। अच्छी इकोनॉमिक डेवलपमेंट मतलब अच्छी पावर, national power ज़्यादा, और कम इकोनॉमिक डेवलपमेंट मतलब दूसरे के ऊपर डिपेंड रहना, दूसरों से कर्जा मांगना, दूसरों से लोन मांगना, दूसरों के ऊपर रहना, निर्भर रहना, तो नेश-, कम national power होगी। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, बच्चों पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में सबसे पहले एक कंट्री की foreign policy आ जाएगी। एक कंट्री में कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ये भी आ जाएगी। एक कंट्री national power उस कंट्री की foreign policy क्या है उसके ऊपर डिपेंड करती है, ये उसके जरिए डिसाइड करी जाती है। एक कंट्री national power उस कंट्री में कौन सी गवर्नमेंट है, डिक्टेटरशिप है, टोटलिटेरियन है, लिबरलिज्म है, डेमोक्रेसी है, उसके ऊपर डिपेंड करती है। आपने देखा होगा आज के टाइम पे जो कंट्री डेमोक्रेटिक कंट्री है, वर्ल्ड की हर कंट्री उसकी हेल्प करती है, उसके लिए आगे आके खड़ी हो जाती है। पर जो कंट्री डिक्टेटरशिप वाली भूमिका निभाती है उस कंट्री को बाकी कंट्रीज इतना जो है वो अपना वो नहीं देती, सपोर्ट नहीं देती। तो इसलिए बोले मतलब एक कंट्री में फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कैसी है, उसका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर क्या है, ये कंट्री को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वहीं वैसे ही एक कंट्री की foreign policy कैसी है, foreign policy एक देश के प्रति कैसी है, वो उसको पावरफुल या वीक बनाती है।
नेशनल मॉरल, मॉरल का मतलब होता है एक कंट्री के जो लोग हैं उनके अंदर कितनी भावना है देश के लिए काम करने की। कंट्री में बहुत पॉपुलेशन है, बहुत लोग हैं, एजुकेटेड भी हैं, लेकिन लोगों के अंदर हिम्मत ही नहीं है, एक मॉरल ही नहीं है देश के लिए कुछ करने का। ऐसी कंट्री तो वीक होती जाएगी, ऐसी कंट्री पावरफुल नहीं बन सकती। एक कंट्री में एजुकेटेड लोग हैं, इंजीनियर हैं, दिमाग वाले लोग हैं, पावरफुल लोग हैं, आर्मी में कोई जाना ही नहीं चाहता, तो कंट्री कैसे पावरफुल बनेगी? तो एक देश की कंट्री पावरफुल बने नहीं बने, वो उस देश के जो लोग हैं, जो नागरिक हैं, उनका क्या मॉरल है, कितना उनके अंदर दम है, क्या एटीट्यूड है, क्या उनके अंदर हिम्मत है, इसके ऊपर भी डिपेंड करती है। तो ये हमारे सोशल एनिमल्स हो, सोशल एलिमेंट हो गए। अब हम आइडियलिस्टिक एलिमेंट्स को देख लेते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब मैं थर्ड एलिमेंट्स की बात करूँ, आइडिएशनल एलिमेंट्स। तो आइडिएशनल एलिमेंट्स में सबसे पहला आइडियोलॉजी। आइडियोलॉजी मतलब विचारधारा, एक कंट्री किस चीज़ को फॉलो करती है। तो एक कंट्री की जो विचारधारा है वो किस चीज़ को फॉलो करती है, वो भी उसको पावरफुल या वीक बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाती है। अगर मैं एग्जाम्पल दूं कोल्ड वार के दौरान, जब कोल्ड वार लगा था, जब कोल्ड वार हो रहा था, जिसमें पूरी जो वर्ल्ड था, पूरा वर्ल्ड वो टू आइडियोलॉजीज में बंट, बंट गया था। एक थी हमारी कम्युनिस्ट और एक थी हमारी सोशलिस्ट। कम्युनिस्ट जो थी वो विचारधारा वाले लोग जो थे वो अलग थे, sorry capitalist, I am sorry capitalism, एक थी कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म और दूसरी थी कम्युनिज्म। ये दो विचारधारा में जो कंट्रीज थी पूरी वर्ल्ड बंट गया था। कुछ कंट्रीज जो थी वो कैपिटलिज्म को फॉलो करती थी, यूएसए के साथ वाली कंट्रीज, और कम्युनिज्म जो फॉलो करती थी रशिया और बाकी कंट्रीज रशिया के साथ वाली, यूएसएसआर जिसको बोला जाता था। तो बच्चों जिन इस टाइम पर क्या था, एक कंट्री पावरफुल होगी नहीं होगी, इस चीज इस चीज़ पे डिपेंड करता था कि वो किस कंट्री को फॉलो कर रही है। अगर एक कंट्री ऐसी कंट्री की विचारधारा को माने जो खुद पावरफुल है, वर्ल्ड पावर, पावर है उसके पास, तो ऐसी कंट्री भी पावरफुल ही होगी, ऑब्वियस सी बात है, उसको उस कंट्री से सारी सपोर्ट मिलेगी। पर अगर एक कंट्री उसकी विचारधारा को ना माने और ऐसी विचारधारा माने जो कंट्री वीक कंट्री है, ऐसी विचारधारा माने जिसकी कंट्रीज वीक है, तो वो कंट्री खुद भी वीक हो जाएगी, क्योंकि उसको सपोर्ट ही नहीं मिलेगी पावरफुल कंट्रीज की। अच्छी विचारधारा जो स्ट्रॉन्ग पावरफुल मानने वाली विचारधारा वाली कंट्रीज है उसकी सपोर्ट नहीं मिलेगी। एग्जाम्पल देखिए ध्यान से, कंफ्यूज नहीं होना है। मान लो यूएसए जो है वो सबसे पावरफुल कंट्री है, ये कैपिटलिज्म को फॉलो करती है। एक दूसरी कंट्री है वो कम्युनिज्म को फॉलो करती है। जो कंट्री कम्युनिज्म को फॉलो करती है क्या उसे यूएसए हेल्प करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि वो उसकी विचारधारा को मानती नहीं है। तो मतलब वो कंट्री जो वीक कंट्री है वो पावरफुल से पावरफुल नहीं हो पाएगी, वो वीक हो जाएगी, क्योंकि उसको यूएसए अपनी रिसोर्सेज नहीं देगा, अपनी टेक्नोलॉजी नहीं देगा, अपनी मिलिट्री नहीं देगा, अपने जो वेरियस हथियार है वो नहीं देगा, तो इसलिए वो कंट्री वीक बन जाएगी। तो मतलब एक कंट्री की जो आइडियोलॉजी है वो उसको पावरफुल या वीक बना देती है। इंडिया की बात करूं, इंडिया अपने आप को न्यूट्रल मानता है, मानता है, हम बिल्कुल तटस्थ हैं, हम किसी को फॉलो नहीं करते, हम हमारे लिए सभी एक समान है। तो इंडिया को रशिया भी हेल्प करता है, यूएसएसआर और यूएसए भी हेल्प करता है ना।
अब अगला है इंटेलिजेंस। एक देश में इंटेलिजेंस कैसी है, लोग कितने इंटेलिजेंट हैं, कैसे लोग वर्क कर रहे हैं, कितना विजडम है, ये भी कंट्री को पावरफुल या वीक बनाता है। अगला है wisdom of leadership, very very important बच्चों। एक कंट्री में बहुत लोग हैं, बहुत फौजी हैं, बहुत ज़्यादा आर्मी है, पर अगर लीडरशिप क्वालिटी अच्छी नहीं होगी, लीडर बढ़िया नहीं होगा जो आर्मी को डायरेक्ट करेगा, कब अटैक करो कब नहीं करो, देश को चलाने वाला बंदा अगर बढ़िया नहीं होगा तो वो कंट्री पावरफुल नहीं बन सकती। अब बच्चों मैं आपको <laughs> एग्जाम्पल दूं, मुझे एक हंसी सी आ रही है। कुछ लोग जो हैं सोसाइटी में वो इस टाइम पर ऐसा मानते हैं कि हमारे देश की जो लीडरशिप है इस टाइम पर श्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री है, बड़ी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप है, और कुछ लोग ये नहीं भी मानते हैं। तो मुझे नहीं पता आप लोग कौन से व्यू की तरफ होंगे, मैं तो न्यूट्रल हूँ, लेकिन मैं टीचर हूँ, मैं न्यूट्रल हूँ। पर कुछ लोग मानते हैं कि मोदी जी जब से आए हैं तब से पाकिस्तान हमारी तरफ देखता नहीं है, चाइना हमारी तरफ देखता नहीं है। कुछ लोग मानते हैं कि ऐसा है ही नहीं, जैसा अब इंडिया अब है, पहले भी ऐसा ही था, ऐसी बातें मानी जाती हैं। ये सभी की अपनी अपनी विचारधारा है। कुछ लोग क्या मानते हैं, कुछ लोग अच्छा मानते हैं, कुछ लोग बुरा मानते हैं। मोदी की लीडरशिप होना कुछ अच्छा मानते हैं, कुछ बुरा भी मानते हैं। तो एक देश की जो लीडरशिप है वो उसको स्ट्रॉन्ग बनाती है, वीक बना देती है। मान लो एक कंट्री के पास कम, आप अभी एग्जाम्पल लीजिए यार, अभी एग्जाम्पल हुआ, अभी जो वॉर हुआ था यूक्रेन का, किसके साथ वॉर हुआ यूक्रेन का?
यूएसएसआर
हाँ, यूएस एस आर, रशिया के साथ वॉर हुआ था।
रशिया।
तो रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया। ये रशिया बहुत बड़ी कंट्री थी, पावरफुल कंट्री थी। यूक्रेन ने रशिया को एक महीना लगातार वॉर किया, हार नहीं मानी यूक्रेन ने, क्योंकि इनके जो लीडर थे वो बहुत स्ट्रॉन्ग थे, लीडरशिप क्वालिटी थी, अच्छी लीडरशिप थी। वहीं पर अफगानिस्तान में चले जाओ, तालिबानी आए, अफगानिस्तान का जो हेड था वो कंट्री छोड़ के भाग गया। बोलने का मतलब क्या हुआ कि एक देश की जो लीडरशिप क्वालिटी है वो उसको पावरफुल या वीक बना देती है। अच्छी लीडरशिप एक कंट्री मोर पावरफुल होगी, वीक लीडरशिप एक कंट्री वीक हो जाएगी। तो देश में अच्छे फौजी होना इनफ नहीं है, उन फौजियों को चलाना भी इनफ है। लीडर का होना बहुत जरूरी है, लीडर का होना बहुत जरूरी है बच्चों। तो ये पढ़ लिया हमने आइडिएशन, आइडियल, आइडियलेशन एलिमेंट्स या आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजिकल एलिमेंट्स। अब हम पढ़ेंगे लास्ट जो कि है हमारे टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, जो कि मिलिट्री के लिए कैसी है और अदर कैसी है वो पढ़ेंगे। अगर वीडियो अच्छी लग रही है बच्चों वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दें। अगर आपको हमारे एफर्ट्स अच्छे लगते हैं तो कंट्रीब्यूट जरूर करें। आपका जो मैसेज आता है मेरे पास ना व्हाट्सएप में कि कंट्रीब्यूटर समवन इतना पैसा कंट्रीब्यूट किया, मुझे बड़ी खुशी होती है। क्यों? क्योंकि लगता है कि मैंने कुछ अच्छा काम किया है और उसको, उसका मुझे रिटर्न मिल रहा है। तो हम अच्छा काम तो कर ही रहे हैं और आप लोग बैठे हैं हमें मोटिवेट करने के लिए। मोटिवेट करिए, कंट्रीब्यूट करिए। साथ में बता दें हम लोग लॉ की क्लासेस लेते हैं। हमारे नोट्स अगर आप L L B, B L L B के स्टूडेंट हैं, नहीं भी हैं तो आपके दोस्त L L B, B L L B कर रहे होंगे, उनको आप हमारा चैनल रेफर कर सकते हैं। आपको हर सब्जेक्ट के नोट्स हमारे पास मिल जाएंगे। नोट्स पेड होते हैं पर अफोर्डेबल कॉस्ट है, बिल्कुल आसानी से आपको आप उसमें पढ़ेंगे। सिंपल लैंग्वेज होती है, मज़ा आता है, कंसेप्चुअल क्लियरिटी हो जाती है। जुडिशरी की तैयारी तो लोग करते करते ही होना शुरू हो जाती है हमारे साथ। तो आइए अब आगे देख लेते हैं।
तो स्टूडेंट्स अब last but not least, they are also very important, last element is technological element. एक देश की टेक्नोलॉजी कैसी है वो उस देश को पावरफुल या वीक बनाने के लिए बहुत अहम भूमिका निभाती है। टेक्नोलॉजिकल एलिमेंट में इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी देखेंगे और मिलिट्री टेक्नोलॉजी देखेंगे। इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी में ये है, पहले तो हमने इंडस्ट्री के बारे में पढ़ लिया, हमने पहले जो एलिमेंट पढ़ा इकोनॉमिक एलिमेंट पढ़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पे टेक्नोलॉजी की बात की जा रही है कि एक देश की टेक्नोलॉजी कैसी है, कितनी एडवांस है, इंडस्ट्री में कितनी मशीनें हैं, कैसे वो मशीनें काम करती हैं, कितनी ह्यूमन बीइंग की ज़रूरत है, कितनी मशीनों के जरिए काम किया जा रहा है। ये चीज़ें एक देश को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। वहीं पे अगर मैं मिलिट्री की बात करूं तो एक देश की मिलिट्री कैसी है, एक देश की मिलिट्री टेक्नोलॉजी कैसी है, मिलिट्री के पास क्या नए नए न्यूक्लियर वेपन्स हैं, क्या नए नए हथियार हैं, क्या नए नए प्रकार की टेक्नोलॉजीज हैं जिससे वो दूसरे देश की जासूसी कर सके और अपने देश में जासूसी करने वाले दूसरे देश के लोगों को हटा सके, उनको, उनका पता कर सके। ये सारी चीज़ें एक देश को पावरफुल या वीक बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाती हैं बच्चों। तो ये नेशनल एलिमेंट के, national power के elements, determinants, कंपोनेंट्स, फैक्टर्स थे। लास्ट में आप कंक्लूजन लिखोगे बच्चों। बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं सर आप कंक्लूजन नहीं लिखते लास्ट में। कंक्लूजन कुछ नहीं होता है बच्चों, जो मैंने यहाँ तक पढ़ाया उसको आपने कंक्लूड कर देना है। कंक्लूजन में आप लिख सकते हो आफ्टर आफ्टर, अ, आप, मैं तो वॉचिंग बोलूँगा यहाँ पे, आफ्टर वॉचिंग द वीडियो <coughs> आप लिखोगे पेपर में, after doing the entire study of this topic we may conclude that national power is a power of a country which makes the country able to have to influence the behavior of other. It is a power of a country through which country can or nation can in, impose its own will over the other nations. ऐसे बोल सकते हो आप। फिर आप आगे आगे बोल दोगे, uh, the power of a nation is decided by the various factors, and these factors we have decided, we have studied here. These factors are natural factor, populated factor, uh, then technological factor, idealistic factor. There are many factors we have discussed. आप ये सारी बातें कंक्लूजन में लिख सकते हो और अपने टॉपिक को ख़त्म कर सकते हो। Thank you very much, keep supporting us. Video को लाइक किए बिना मत जाना, रिक्वेस्ट है। धन्यवाद।